Welcome back guys to my YouTube channel. My name is Durga. You are visiting Dreamy Divine में। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है ex muslim Superchats से लोगों को कैसे लूटता है, तो देखते हैं इसमें क्या दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। So don't wasting any time, let's get watch it.
अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो हमारी फ्रॉड मुस्लिम मूवमेंट के चैंपियन जो बने फिरते हैं, इनके भक्त सोचते हैं कि इन एच मुस्लिमों को कोई जवाब नहीं देता। अरे बेवकूफ़ो, इनको हमने इतने जवाब दिए हैं, उल्टा ये लोग हमारे जवाबों के जवाब नहीं देते। फॉर एग्जांपल ज़ैद पटेल साहब, ज़ैद पटेल साहब का बहुत उधार बाकी है इन गधों पर। साहिल के एक एक झूठ का पर्दाफाश जैसे इन वीडियोज़ में किया गया है, आज तक इन वीडियोज़ का कोई जवाब नहीं आया। जवाब नहीं दे सकते तो कम से कम माफ़ी तो मांगो कि हाँ हमसे गलती हुई, लेकिन मक्कारी इतनी नसों में भरी हुई है इन लोगों के कि Superchats Andar Imandari Bahar. इस जाहिल ने 23 अगस्त 2022 को ज़ैद भाई पर इल्ज़ाम लगाया था कि ज़ैद भाई ने झूठ बोला, धोखा दिया।
मुन्ना भाई क्या कहेंगे, अभी एक झूठ मैंने बताया मक्कारी ज़ैद भाई की, देखिए स्क्रीन पे रख के कैसा झूठ बोला मुल्ला ने। इस बंदे ने डेटा सामने रख के कितना बड़ा झूठ बोला है।
अच्छा हुआ ये कि ज़ैद पटेल साहब ने साहिल की इस स्ट्रीम से दो दिन पहले खुद आकर उस चीज़ को एक्सप्लेन किया था और एडिशनल एविडेंसेस दलाइल भी दिए थे। तो ज़ैद पटेल साहब जिस चीज़ को साहिल से दो दिन पहले एक्सप्लेन कर चुके थे उस पर यह गधा स्ट्रीम करके चैंपियन बन रहा था और आज तक माफ़ी नहीं मांगी। जो जो इसने ज़ैद पटेल साहब को बोला, झूठ बोला, क्योंकि ज़ैद पटेल साहब तो दो दिन पहले उन सभी क्लेम्स को रिट्रैक्ट कर चुके थे और एडिशनल इंफॉर्मेशन और एविडेंसेस दिए थे, उसके बावजूद इसने स्ट्रीम करी और आज तक माफ़ी नहीं मांगी। मैंने बोला ना कि Superchats Andar Imandari Bahar. और अल्लाह ने क्या इन लोगों को जलील किया, इनके खुद के लोग बोल रहे हैं कि ज़ैद पटेल साहब ने डिबेट में इसको बिना साबुन के धोया था।
कि ज़ैद पटेल ने उस दिन सा, साहिल को उठा उठा के पेला है मां। कि ज़ैद पटेल ने उस दिन सा, साहिल को उठा उठा के पेला है।
खैर जो साहिल के भक्त वीडियो देख रहे हैं, ज़रा इससे जाकर कहो कि Superchats दबाकर मिलेंगी। जो इतनी सारी वीडियोस तुम लोगों पर बन चुकी हैं, ज़ैद पटेल साहब ने बनाई हैं, मैंने बनाई है, उनका किसी का तो रिस्पॉन्स दो। हम लोगों ने जितने रिस्पॉन्स इन लोगों पे बनाए हैं उनका रिस्पॉन्स तो ये लोग देना पसंद ही नहीं करते, ये जस्ट इन वीडियोस को इग्नोर कर देते हैं। खैर लूट लो, अभी तुम्हारा टाइम चल रहा है, लूट लो, कब तक हिंदुओं को लूट सकते हो। हालांकि अब हम तुम्हारे कमेंट सेक्शन में ये चीज़ साफ देख पा रहे हैं कि हिंदू को भी समझ में आना शुरू हो चुका है कि ये लोग सिर्फ लूट रहे हैं हम लोगों को। खैर इनकी कुछ बोंगियां मैं लाया हूँ आप लोगों के लिए, ज़रा देखें।
दुनिया बन जा, दुनिया हो जा तो हो जाना चाहिए था ना,
तो हो गया ना, इसमें क्या शक है?
नहीं हुआ ना। हमारे साइंटिस्ट कहते हैं कि दुनिया को बनने में कई बिलियन साल लगे।
आपका साइंटिस्ट, आपका साइंटिस्ट, साइंटिस्ट जो है ना,
आप नहीं मानते।
अगर मैं चाहूं तो ये पॉइंट मैं ये कहकर ख़त्म कर सकता हूं कि अल्लाह ने चाहा इसलिए अर्थ को बिलियंस ऑफ ईयर्स लगे, लेकिन इस साइंस के लगते को थोड़ी सी साइंस पढ़ाते हैं। बेवकूफ़, तुझको ये नहीं पता कि टाइम रिलेटिव होता है, यानी यूनिवर्स में मेरे लिए अगर एक घंटा बीत गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि यूनिवर्स में सबके लिए एक घंटा बीत गया हो।
जी हाँ, इसका मतलब ये हुआ यूनिवर्स को बने हुए हमारे लिए 13.8 बिलियन ईयर्स हो चुके हैं। साइंटिस्ट कहते हैं 13.8 बिलियन ईयर्स पहले बिग बैंग हुआ था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यूनिवर्स की हर एक चीज के लिए 13.8 बिलियन ईयर्स बीत चुके हों। According to Einstein's relativity, time is relative not absolute.
Einstein says that time is not just a label on the whole universe. Time is experienced individually.
There isn't time in the sense of a universal tick-tock. There were times.
तो क्योंकि टाइम रिलेटिव है, इसका मतलब ये हुआ हमारे लिए भले ही 13.8 बिलियन ईयर्स बीत गए हों, लेकिन यूनिवर्स में कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिनके लिए बहुत कम समय बीता होगा या एक सेकंड भी नहीं बीता होगा।
हम्म।
जी हाँ, जैसे फोटॉन्स, फोटॉन्स के लिए एक सेकंड भी नहीं बीता, फोटॉन्स के लिए टाइम एग्जिस्ट ही नहीं करता।
नो टाइम।
जी हाँ, इनके लिए टाइम जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। इसका मतलब ये हुआ अगर हमारे लिए ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स बीत गए हों, उसके बावजूद भी फोटॉन्स के लिए एक सेकंड भी नहीं बीता होगा।
That photon, when it was born, at the star that emitted it, was detected at my telescope in the same instant.
Wow.
According to the photon itself. The photon has no knowledge of that trip.
No knowledge. Right.
यानी इस यूनिवर्स में ऐसी चीजें हैं जिनके लिए यूनिवर्स की क्रिएशन बहुत बहुत तेज हुई और कुछ चीजों के लिए पलक झपकने से भी तेज यूनिवर्स की क्रिएशन हुई। तो साहिल, ये सवाल टोटली बेसलेस हो गया तेरा कि अर्थ बनने में बिलियंस ऑफ ईयर्स क्यों लगे, क्योंकि यूनिवर्स में ऐसी चीजें हैं जिनके लिए एक सेकंड भी नहीं बीता, उन चीजों के लिए सब कुछ तुरंत हो गया एकदम। तो बेवकूफ हो, इसका मतलब ये हुआ कि it is अल्लाह जिसने ये डिसाइड किया है कि यूनिवर्स की किन किन चीज़ों के लिए टाइम तेज चलेगा और किन किन चीज़ों के लिए टाइम हल्का चलेगा। तो साहिल, जस्ट because तुझको लगता है कि बिलियंस ऑफ ईयर्स बीत गए हैं, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि यूनिवर्स में हर चीज़ के लिए और हर एक जगह बिलियंस ऑफ ईयर्स ही बीते हों।
सही में।
थोड़ा सा Superchats देने वालों के लिए मेहनत कर लिया कर, उन पर थोड़ा रहम कर, इतना मत लूटो उनको, इतने एम्बेरसिंग सवाल तो करता है।
हम्म।
वो कहते हैं ना, Superchats Andar Imandari Bahar।
<laughs>
जो चीज दिखती है इसको गौर करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, खास करके मोमिनों के लिए। जो चीज दिखती थी, जितना ऑब्जर्वेशन वो लोगों का था, बस उतना ही नॉलेज आपको मिलेगा। चाँद दिखता था, सूरज दिखता था, सितारे दिखते थे, तो रसूलुल्लाह ने अल्लाह के नाम पे वो बता दिए। लेकिन प्लैनेट्स, इतना इनके पास नॉलेज ही नहीं था कि भाई प्लैनेट्स भी कोई चीज होती है, वो अलग होता है प्लैनेट्स।
वो ना चाँद है ना वो सितारा है और वो सोलर सिस्टम का हिस्सा है। ये नहीं पता था उन लोगों को, इस वजह से वो कुरान में नहीं आया।
तो इसके अकॉर्डिंग कुरान में प्लैनेट्स का जिक्र नहीं है, स्टार्स, सूरज एंड चाँद का जिक्र है जिनको हम देख सकते हैं। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कुरान में कहाँ पर प्लैनेट का जिक्र है। तो कुरान जब भी स्टार्स का जिक्र करता है, इन वाले स्टार्स का, तो अरबिक वर्ड नजम यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल जैसे कुरान चैप्टर 55 वर्स 6 में कहा गया है स्टार्स एंड ट्रीज अल्लाह को सजदा करते हैं, तो यहाँ पर यही नजम वर्ड का प्लूरल आया है इन वाले स्टार्स के लिए। और कुरान चैप्टर 6 वर्स 97 में आया है अल्लाह ने सितारों को बनाया ताकि उनके ज़रिए तुम अंधेरों में गाइड हो सको। और हम जानते हैं पुराने लोग स्टार्स से गाइड होया करते थे, यहाँ पर भी अरबिक वर्ड नज्म ही आया है। तो इन आयतों से साफ है इन वाले स्टार्स के लिए कुरान नज्म वर्ड यूज़ करता है। हालाँकि नज्म वर्ड का मतलब सिर्फ स्टार्स ही नहीं होता, नज्म वर्ड सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। लेकिन मैं एक पैटर्न आपको दिखा रहा हूँ कुरान का। एक और बिल्कुल क्लियर प्रूफ मैं आपको देता हूँ। कुरान चैप्टर 37 वर्स 85 से 90 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने फादर को और उनके लोगों को एक खुदा की दावत दे रहे हैं और उनसे कहते हैं कि तुम अल्लाह को छोड़कर इन फॉल्स गॉड्स के पीछे क्यों लगे हो। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी निगाहों को सितारों की तरफ डाला और कहा I am really सिक। ऐसा होता है ना कि निराश होकर आदमी आसमान में सितारों की तरफ देखता है, तो वही इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी किया। और इस आयत में भी अरबिक वर्ड नज्म का प्लूरल नुजूम ही आया है। इससे ये बात साफ पता चलती है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान में इन सितारों की तरफ ही देखा था। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में एक और जगह आया है कुरान में। कुरान चैप्टर 6 वर्स 76 में आता है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक रात, अ, बैठे थे तो उन्होंने एक स्टार को देखा। अब नोट करने वाली बात यह है कुरान ने नज्म वर्ड यूज़ नहीं किया बल्कि कौकब वर्ड यूज़ किया है इस जगह, जिसका मीनिंग सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट होता है और ये वर्ड किसी भी चीज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो कुरान ने इस आयत में कौकब वर्ड यूज़ किया, ना कि नज्म, जो कि अदर वर्सेस में भी यूज़ हुआ है। तो कुरान ने यहाँ पर नज्म वर्ड यूज़ नहीं किया, इंडिकेटिंग इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो देखा था वो एक्चुअल में स्टार नहीं था। और इस चीज़ को मॉडर्न आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरीज ने भी साबित किया है कि जहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए थे, यानी एंशिएंट बेबीलोनिया में, वहाँ के लोग सन एंड मून एंड एक प्लेनेट वीनस को डेटीज मानते थे। इनका एक स्पेशल रिलेशनशिप भी था उस जगह पर। तो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लोग वीनस प्लेनेट के बारे में जानते थे। तो नोट करने वाली बात यह है कि कुरान ने जब बताया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी नज़र को स्टार्स की तरफ करी तो वर्ड यूज़ किया नज्म, और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वीनस को देखा तो अरबिक वर्ड कुरान ने यूज़ किया कौकब, ना कि नज्म। और आज हमको पता है वो एंशिएंट लोग वीनस को उनके गॉड से एसोसिएट करते थे। तो इस जगह पर कुरान में वीनस प्लैनेट का जिक्र है, इसी वजह से कुरान ने डिफरेंट वर्ड यूज़ किया।
सेकेंडली, दूसरी आयतों में भी जैसे कुरान कहता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नियरेस्ट हेवन को लैंप से सजाया, तो यहाँ पर भी ट्रांसलेटर ने लैंप्स इसी वजह से ट्रांसलेट किया है क्योंकि कुरान ने जो वर्ड्स इन आयतों में यूज़ किए हैं वो हैं कौकब, मिसबा। इनका मतलब कुछ भी हो सकता है, प्लैनेट्स भी, अदर लुमिनरीज भी इन द स्काई, जैसे planet, stars, comets, other things, इन वर्ड्स का मतलब कुछ भी हो सकता है। तो कुरान स्टार्स के लिए नज्म वर्ड यूज़ करता है, लेकिन जब कुरान किसी और चीज़ को भी इंक्लूड करता हो या किसी और चीज़ के बारे में बात करना चाह रहा हो तो कुरान तब दूसरा वर्ड यूज़ करता है।
Venus and Mars can be seen through naked eyes, लेकिन अब जैसा जिसको नॉलेज नहीं है वो तो उसको तारा ही समझेगा ना मेरे प्यारे भाई।
तो साहिल, कुरान में अलग अलग वर्ड ही यूज़ किया गया है। कुरान ने जब वीनस की बात करी तब अलग ही वर्ड यूज़ किया, कुरान को प्लेनेट का पता था।
तो देखिए ex muslim sahil कैसे लोगों को पागल बनाता है, अंधभक्तों को कुछ ज़्यादा ही पागल बनाता है। जो अंधभक्त मुस्लिम हो, sahil मुस्लिम, ex muslim sahil के पीछे ऐसे पड़े रहेंगे हाथ धो के, जैसे कि उनकी खानदान के कोई हो, जैसे उनके, जैसे कि वो उनका कोई जिगरी दोस्त या उनका पापा हो, ऐसा मतलब अंधभक्त उसके साथ लगे रहते हैं। तो अंधभक्तों की अक्ल तो कभी खुलेगी नहीं। तो इसमें देख ही लीजिए कि वो कैसे पागल बनाता है लोगों को, झूठ झूठी बातें करके बोलता है कि कुरान में अर्थ के प्लेनेट के बारे में, तारों के बारे में लिखा नहीं, तो प्रूफ देख लीजिए कि प्रूफ दिखा दिया। अब जो रिस्पॉन्स है तो आप क्या कहना चाहेंगे, अब आपके पास कोई जवाब तो होगा। तो आप लोग बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर बनाए रखना, जैसे आपने शुरू से सपोर्ट किया वैसे आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।